नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
हेमंत सोरेन सरकार ने जीता विश्वास मत, चौरासी विधायकों का मिला समर्थन। Jharkhand में मचे सियासी घमासान के बीच हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाली महागठबंधन सरकार आज सदन में विश्वास मत हासिल कर लिया है। हेमंत सरकार को अड़तालीस विधायकों का समर्थन मिला है, यानी कि सरकार के पक्ष में कुल इक्यासी विधायकों में से अड़तालीस विधायकों ने मत दिया है, वहीं विरोध में शून्य वोट मिले हैं। बता दें कि इसको लेकर आज यानी सोमवार को Jharkhand विधानसभा के एक दिन के लिए विशेष सत्र बुलाया गया है। वर्तमान राजनीतिक परिस्थिति के बीच हेमंत सोरेन सदन में विश्वास मत हासिल करने का प्रस्ताव पेश किया। सदन अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया है। विशेष सत्र शुरू होने से पहले खतियान आधारित स्थानीय नीति लागू करने तथा कुर्मी कुर्मी को एसटी का दर्जा की मांग को लेकर आजसू विधायक लंबोदर महतो विधानसभा परिसर में धरने पर बैठे। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान और OBC आरक्षण पर जल्द प्रस्ताव, सीएम Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को विधानसभा में कहा है कि उनकी सरकार उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान पर आधारित स्थानीय नीति और अन्य पिछड़ा वर्ग OBC के आरक्षण पर बहुत जल्द प्रस्ताव लाने जा रही है। अपनी सदस्यता पर जारी संशय के बीच मुख्यमंत्री ने राज्यपाल की भूमिका पर सवाल उठाए। साथ ही समरीलाल की सदस्यता के मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी से सवाल भी पूछे। उन्होंने कहा है कि भाजपा का फर्जी विधायक यहां बैठा है, बिकाऊ विधायक यहां बैठे हुए हैं। हेमंत सोरेन ने बाबूलाल मरांडी को गिरगिट की संज्ञा दे डाली। उन्होंने कहा है कि गिरगिट भी इतना रंग नहीं बदलता जितना बाबूलाल मरांडी रंग बदल रहे हैं। मुख्यमंत्री ने आजसू नेता सुदेश महतो को भी आड़े हाथे लिया। रांची में निकली शिव गुरु के संस्थापक हरिंद्रानंद की अंतिम यात्रा। शिव गुरु के संस्थापक हरिंद्रानंद की अंतिम यात्रा रांची के धुर्वा सेक्टर टू स्थित उनके निवास स्थान से निकली। अंतिम यात्रा धुर्वा स्थित सीटीओ घाट पहुंचा। जितनी भीड़ घर में थी उससे ज़्यादा भीड़ सड़क पर थी। सड़क के दोनों ओर लोग लाइन लगाए खड़े थे। भक्तों की अश्रुधारा रुकने की नाम नहीं ले रही थी। भक्त जागो जागो हे भोले बाबा कह रहे थे। वहीं उनके आवास पर रात भर श्रद्धालुओं का तांता लगा रहा। खुली जीप में उनका बड़ा चित्र लगा था। अर्थी को कंधा देकर जगन्नाथपुर थाना तक ले जाया गया। उसके बाद सौ वाहन से उनके पार्थिव देह को शव यात्रा तक ले जाया गया। विधानसभा में बन्ना गुप्ता सरजू राय में नोकझोंक। Jharkhand विधानसभा के विशेष सत्र में सोमवार को पूर्व मंत्री सरजू राय और बन्ना गुप्ता के बीच नोकझोंक हो गई। सरजू राय ने बन्ना गुप्ता से कहा है कि आप चुप रहें, आप भ्रष्ट मंत्री हैं, मैं सदन में कह रहा हूं आप भ्रष्ट हैं। इस पर बन्ना गुप्ता ने सदन की कार्यवाही खत्म होने के पहले आपत्ति जताई और सरजू राय के बयान को रिकॉर्ड से हटाने की अपील स्पीकर रविंद्रनाथ महतो से की।
बता दें, Jharkhand विधानसभा के एक दिन के विशेष सत्र में जमशेदपुर पूर्वी विधानसभा सीट के विधायक सरजू राय ने हेमंत सोरेन सरकार पर भ्रष्टाचार के गंभीर मामलों में कार्रवाई नहीं करने का आरोप लगाया। उन्होंने आरोप लगाया है कि सरकार भ्रष्टाचार के मुद्दे पर गंभीर नहीं है। सरकार के पास पर्याप्त संख्या बल है, फिर भी विश्वास मत क्यों लाया गया, यह समय से परे है। आंखों में रोशनी नहीं, फिर भी बच्चों के जीवन संवार रहे। आज पूरे देश में शिक्षक दिवस धूमधाम से मनाया जा रहा है। यह दिन शिक्षकों के प्रति प्यार और सम्मान जाहिर करने का दिन होता है। बता दें, शिक्षक हमें अंधकार से प्रकाश की ओर राह ले जाते हैं। कितनी भी मुश्किलें उनकी ज़िंदगी में क्यों ना आए, वो अपना कर्तव्य निभाने से पीछे नहीं हटते और अपने सपने दूसरे विद्यार्थियों के जरिए पूरा करते हैं। इसी कथन को चरितार्थ किया है रांची की शिक्षिका स्वाति मोहित लाल। बता दें, स्वाति दिव्यांग हैं, वह देख नहीं सकती। वो केंद्रीय विद्यालय हिनू की शिक्षिका हैं, लेकिन उन्होंने कभी इसको अपने जीवन की कमजोरी नहीं बनने दी। 2006 में शिक्षक के रूप में अपना करियर शुरू किया। एक शिक्षिका रूप में शुरुआती दिनों में उन्हें कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा। उनकी परिस्थितियों को देखकर उन्हें लोग हर काम के योग्य नहीं समझते थे। वे आने वाली बाधाओं के खिलाफ मजबूती के साथ मुकाबला करती रही। अपनी प्रतिभा के बल पर बेहतर शिक्षण कार्य कर रही हैं। बता दें, अपना काम बखूबी कर रही हैं। अपनी शिक्षा से बच्चों को जीवन की दृष्टि दे रही हैं। Jharkhand के ऐसे गुरुजी जो राजनीति में भी अव्वल रहे। Jharkhand की राजनीति में भी कई ऐसा राजनेता हैं जिन्होंने अपने प्रोफेशनल कैरियर की शुरुआत शिक्षक के रूप में की। शिक्षक रहते हुए उन्होंने राजनीति में कदम रखा, सफल भी रहे। कई तो सत्ता के शीर्ष तक भी पहुंचे। बता दें, आज भी राजनीति में सक्रिय हैं। कई ऐसे शिक्षक भी हैं जिन्होंने राजनीति का रुख तो किया, लेकिन वापस फिर शैक्षणिक कार्य से जुड़ गए। कई शिक्षकों ने राजनीति अपनाने की कोशिश की, लेकिन सफलता नहीं मिली। कुछ शिक्षकों को सम्मान से राजनीति में लाया गया। डॉक्टर रामदयाल मुंडा इन्हीं में से एक थे। यदुनाथ पांडे, दिवाकर मिंज जैसे कई राजनीतिज्ञ हैं जिन्होंने सेवानिवृत्ति के शैक्षणिक कार्य किया। वहीं कई अन्य शिक्षक हैं जो आज भी Jharkhand की राजनीति में चर्चित हैं। सिमडेगा में 24 घंटे के अंदर लूट का खुलासा। सिमडेगा पुलिस ने जलडेगा थाना इलाके में हुई लूट कांड का खुलासा करते हुए घटना में शामिल तीन अपराध कर्मियों को हथियार के साथ गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। जलडेगा थाना इलाके के साप्ताहिक हॉट से दिन दहाड़े एक व्यापारी से लगभग डेढ़ लाख रुपए की लूट शुक्रवार को हुई थी। इस मामले में एसपी ने अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी के नेतृत्व में एक टीम बनाई। मामले को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर एसपी सौरभ कुमार ने बताया कि जलडेगा थाना इलाके में हुई लूट कांड का खुलासा 24 घंटे के अंदर कर लिया गया है।
आदिवासी युवती के साथ दुष्कर्म और हत्या मामले में आज दुमका बंद। आदिवासी युवती के साथ दुष्कर्म और फिर उसकी हत्या किए जाने के विरोध को लेकर आज दुमका बंद किया गया। शहर पूरी तरह से बंद है। आज के इस बंद का विभिन्न संगठनों ने समर्थन किया है। पूरे शहर में परंपरागत हरवे हथियार के साथ आदिवासी युवा जुलूस निकालकर बंद का आह्वान कर रहे हैं। बंद को लेकर भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा और आजसू पार्टी ने समर्थन दिया है। परिजनों के अनुसार किशोरी मजदूरी करने दुमका गई थी। वह कभी कभी मौसी के घर जामा थाना क्षेत्र में रह जाया करती थी। इसी क्रम में आरोपी युवक राज मिस्त्री अरमान अंसारी से उसकी दोस्ती हो गई। परिजनों का आरोप है कि श्री अमड़ा निवासी अरमान ने शादी का प्रलोभन देकर पहले उसका यौन शोषण किया। इस क्रम में चार माह की गर्भवती हो जाने पर किशोरी शादी का दबाव बनाने लगी। इस कारण अरमान ने रास्ते से हटाने के लिए पहले किशोरी की हत्या कर दी और फिर शव को फंदे से लटकाकर आत्महत्या का रूप दे दिया। कर्मा मनाने गए तीन बहनें दामोदर नदी में डूबी, दो की मौत। Jharkhand के बोकारो जिले के गांधीनगर थाना क्षेत्र के बारी ग्राम कोल पट्टी में रहने वाली दो चचेरी बहनें मनीषा रावत 18 वर्षीय एवं अंजलि रावत उर्फ छोटी सतवार 17 वर्षीय के रामगढ़ के अरगड़ा में दामोदर नदी में डूबने से रविवार की मौत हो गई, जबकि मनीषा की एक और बहन खुशी 12 वर्षीय भी दामोदर नदी में डूबी थी, जिसे बचा लिया गया। खुशी का इलाज सीसीएल के रामगढ़ स्थित नई सराय अस्पताल में चल रहा है। तीनों बहनें अपने एक रिश्तेदार बबलू के यहाँ कर्मा पर्व मनाने अरगड़ा गई थी। पलामू के पांकी से टीपीसी नक्सली निर्मल गिरफ्तार। पलामू जिले के पांकी थाना पुलिस ने रविवार को थाना क्षेत्र के गोगाड़ से प्रतिबंधित संगठन टीपीसी के कुख्यात नक्सली निर्मल भुइयां को गिरफ्तार किया है। पुलिस के हत्थे चढ़े नक्सली के विरोध पांकी लातेहार सहित कई अन्य थाना में कई मामले दर्ज हैं। इस बीच पुलिस को सूचना मिली कि वांछित नक्सली क्षेत्र में लेवी वसूलने के लिए सक्रिय हो रहा है। इसी सूचना के आधार पर पुलिस अधीक्षक चंदन कुमार सिन्हा के निर्देश पर एक टीम गठित की गई। गढ़वा में अखबार वाहन पर अज्ञात अपराधियों ने की फायरिंग। गढ़वा से भवनाथपुर अखबार लेकर जा रहे सवारी गाड़ी पर सोमवार की सुबह करीब सवा पाँच बजे एनएच पचहत्तर पर गढ़वा थाना के लगमा गांव के निकट बाइक सवार दो अज्ञात अपराधियों ने फायरिंग की घटना को अंजाम दिया। इस घटना में गाड़ी चालक तबरेज एवं उसके साथ बैठा सहयोगी बाल बाल बच गए। दुमका हत्याकांड में मुस्लिम समाज बोला, शाहरुख को फांसी दो। Jharkhand की उप राजधानी दुमका में लगातार हो रहे जघन्य अपराध से मुस्लिम समाज आहत है। बारहवीं की छात्रा के बाद एक और नाबालिग की हुई हत्या की घटना के बाद मुस्लिम समाज के गणमान्य लोगों ने एक प्रेस बयान जारी किया है। दोनों घटनाओं के आरोपियों को फांसी देने की मांग करते हुए दुमका के मुस्लिम समाज के लोगों ने कहा है कि आए दिन हमारी बहन बेटियों के साथ हो रहे दुष्कर्म और हत्या से दुमका ही नहीं पूरा देश नाराज और आक्रोशित है।
इससे हमारे dumka के साथ साथ पूरे समाज की भी बदनामी हो रही है। धन्यवाद।